नवस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी इस चैनल ह्डेविटी ये स्टडी जोन में दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे डीएवी डिगरी कॉलेजों की लखनव में हैं इसमें एड्मिशन के प्रोसेस क्या हैं कितनी सीट है एड्मिशन के लिए और क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करने पड़ते हैं इसमें एड्मिशन लेने के लिए तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँगा अगर आप हमारी चैनल पे नए हैं जैसा कि आप सब देख रहोंगे आपने डीए डीगरी कॉलेज के ओफिसियल वेबसाइट पर तो यह ओफिसियल वेबसाइट दोस्तों डीए डीए डीगरी कॉलेज की आप लोग अपने मुबाइल में पर जाके चेक कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें जो रेस्टेशन प्रोसेस हो इस्टार्ट हो चुका है और 28 से आप लोग फॉर्म भी फिल कर सकते हैं सबसे पहले मैं यहां पर आपको एड्मिशन का नोटीस दिखा देता हूं जो कि 12,34 के एड्मिशन के लिए है तो यहां पर हम क्लिक करते हैं देखते हैं क्या नोटीस आया है तो जैसा कि आप सब पढ़ पा रहे होंगे इसमें यह लिखा गया है कि जो डिए बिडिगरी कॉल लेज उसमें आप अपने एड्मिशन की जो प्रकेरिया है वो दिनांग 28 मार्च से परारम कर सकते हैं जो भी बच्चे अपने एड्मिशन लेना चाहते हैं जितनी सीटे इसमें यह भी बताया गया है कि 550 सीटे बीए में हैं ऐसे ही वी सी के लिए है जो साइंस मैथ के लिए उसमें 385 प्लस 198 सीच है और मैं आपको बता दूँ कि जो रिष्टेशन फी है इस बार 800 लगेगा और जो में के रिष्टेशन होंगे पीजी के लिए उसकी फीस लगेगी हो 1000 लगेगी यह था सबसे पहले नोटी साब को बता दूँ अगर मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि आपको अगर आप कर सकते हैं और कब तक अप्लाई कर सकते हैं जून तक दोस्तों अभी कोई डेट डेक्लियर नहीं किया गया गया डीए भी कॉलेज से दौरा कि कौन से एक फाइनल डेट होगी जिसके तक आप आखरी डेट होगी अप्लिकेशन फोर्म अप्लाई करने कि तो यह अलग- पrets toast को आपको फॉलू करना होगा और आपको रिच्टेसन कर लेना होगा आपको एक रिच्टेशन नंबर मिल जाएगा और दोस्तों रिच्टेशन नंबर पर अगर पे चाना पर नहीं कियुआ होती है पहले तो आपको यहाँ पर जाके अपनी COBर करनी होती देन आप पे यने क्लिक करते ही दोस्तों यहां पर देखिए जैसे लिखा है पे निव एड्मिशन फी जो फस्सम में इन्रॉल होंगे बच्चे उनके लिए है और यह जो पुराने बच्चे होगा उनके लिए अगर आप फी पेमेंट कर देते हैं किसी भी कारवर्स आपका प्रिंट नहीं निक सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को अगर वीडियो अच्छे नहीं लगी हो तो डिसलाइक करना ना भूलिएगा नन्यवादस तो मिलते हैं अगले वीडियो में जाहिए